अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम है आपका मेरे आज के व्लॉग में। तो आज हम लोग देखने गए थे टीवी मीडिया मार्केट में। यहाँ पे काफ़ी वैरायटी थी और कई टीवी इतने इतने महंगे थे और इतने इतने बड़े थे। जैसे यहाँ पे लोग जैसे सिनेमा किसी के घर में हो तो वही ले सकता है, इतना बड़ा बड़ा टीवी। हमारे पास जो है वो 55 इंच का है। अब हम लोग देख रहे थे या 65 का ले लें या कैसा ले लें, लेकिन वो बहुत बड़ा लग रहा था तो हमने कहा 55 वाला ही ले लेते हैं। और हम क्यों ले रहे हैं टीवी ये भी मैं आप लोगों को बताती हूँ, क्योंकि हमारा जो चुन्ना मुन्ना राफे है उसने नाया से लड़ाई के दौरान जो है हमारे टीवी में मारा फोक और उसकी वजह से हमारे टीवी का जो थोड़ा सा इसमें स्क्रैच लगा, लेकिन वो <clears throat> जो है उसका कोई काम ही नहीं हो रहा था उसके अंदर, यानी ब्लैक स्क्रीन हो गई सारी। तो उसका फिर हमने जो है उसको अब फेंकेंगे और अब हम new tv देख रहे हैं। तो यहाँ पे अब हम लोग आए हैं एलगिगांतन आए, मीडिया मार्ट आए, ये दोनों शॉप हैं यहाँ पे जहाँ से आप लोग इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ें ले सकते हैं। तो ये देखें टीवी काफ़ी सेल लगी हुई है आजकल इनका यहाँ पे, क्योंकि ईस्टर है तो उसकी इन्होंने काफ़ी सेल लगाई हुई है। तो उसमें से ही हमें एक टीवी पसंद आया है और वो किसी शॉप पे भी नहीं था, तो अब हम लोग वो वैसे लेंगे। वो मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में दिखाऊंगी <laughs> जब हमारा new tv आया। तो ये भी मेरे दो तीन व्लॉग इकट्ठे हुए थे तो मेरे से एडिटिंग नहीं हो सकी, तो अब मैंने की है। तो इसमें आपको मेरे दो तीन दिन की रूटीन नज़र आएगी। और आज के व्लॉग की ख़ास बात ये है, इसमें मैं आपको ikea का भी टूर थोड़ा सा कराऊंगी। वहाँ से मैंने कुछ चीज़ें लेनी थी वो आप लोगों को दिखाती हूँ। और ये अब हम एलगिगांतन पे देख रहे थे टीवी, तो काफ़ी अच्छे अच्छे टीवी थे और जो हमने लिया है वो भी काफ़ी अच्छा है। हमारा पहले था क्यू एल ई डी था, तो अभी मेरे हस्बैंड को जो एल ई डी वाला पसंद नहीं आ रहा था, तो वो कह रहे थे मैंने वही वाला लेना है क्योंकि उसके कलर्स ज़रा अच्छे होते हैं। और जो टी सी एल है उसका भी हमने देखा था, लेकिन वो भी हमें पसंद नहीं आया। तो ये देखें ये कितना अच्छा टीवी है, इसके कलर्स देखें। ये जो है ये टेन थाउजेंड का लगा हुआ है। तो ये इस तरह इन्होंने लगाए होते हैं यहाँ पे। <clears throat> तो ये काफ़ी अच्छी शॉप्स हैं, जैसे आपने इस्त्री लेनी है, कोई चॉपर लेना है और कुछ इस तरह की चीज़ें लेनी है तो आप यहाँ से ले सकते हैं। उसके बाद फिर हम लोग आ गए ikea। तो ikea पे जो है यहाँ से मैं मुझे कुछ चीज़ें लेनी थी किचन की। और ये देखें ये ये वाली नाइफ्स कितनी प्यारी हैं, लेकिन मेरे पास थी इसलिए मैंने नहीं ली ये। तो अगर आप लोगों ने लेनी है, क्योंकि ikea पे अब न्यू कलेक्शन जैसे समर स्प्रिंग की आई हुई है, तो काफ़ी कलरफुल सी चीज़ें आई हैं। ये देखें ये सारा इनका वो जो होते हैं कटिंग बोर्ड्स वगैरह होते हैं और बर्तन और कप वगैरह काफ़ी अच्छे हैं इनके। तो हम लोग ज़्यादातर जो बर्तन हैं वो ikea से ही लेते हैं, अब कहीं और से भी लेने शुरू कर दिए हैं, लेकिन स्टार्ट में तो यहाँ से ही लेते थे। ये देखें ये कप हैं, इनके न्यू कप भी आए हुए हैं ग्लास वाले, जैसे क्रिस्टल वाले कह लें आप, ये वाले जो आए हुए हैं। और ये मेरे ख्याल कितने का था, ये नाइनटीन का था वन। पहले ये वाले जो आपको वाइट ग्लास नज़र आ रहे हैं, ये वाले फोर फोर क्रोन के मिलते थे, अब ये भी नौ नौ क्रोन के हो गए हैं। <laughs> ये महंगाई जो हो गई है हर जगह इतनी ज़्यादा। अब मैं आपको इकिया का थोड़ा टूर कराती हूँ और फिर घर जाके दिखाती हूँ कि मैंने क्या लिया। ये इकिया पे आप स्पून्स का भी काफ़ी अच्छी वैरायटी आ गई है। ये देखें, ये पूरा सेट है और नाइफ्स हैं और फोक हैं, पूरा सेट है और अलग अलग भी था। आपने अगर सेपरेट चीज़ें लेनी है तो वो लेने। हाँ, एक ब्लैक था, गोल्डन, सिल्वर। तो इस बार इकिया पे ये स्पून्स की काफ़ी वैरायटी थी, नहीं तो पहले इतनी होती। ये जग वगैरह हैं और मैंने वेट करने वाला लेना था, जैसे कोई <clears throat> ग्राम में अगर आपने चीज़ ना अगर कुछ बेक करना हो तो ग्राम में जो चीज़ आपने नापनी होती है, मेज़र करना होता है, तो वो उसके लिए मुझे चाहिए था, मेरा ख़राब हो गया था। और ये प्लेट्स मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी इकिया पे, इनकी यानी कलरफुल सी आई हुई हैं, नहीं तो पहले इनके पास वाइट और इस तरह की होती हैं। तो ये देखें, ये चार चार का इन्होंने सेट बनाया हुआ है। तो ये जैसे डीप प्लेट्स हैं, अगर आपके घर छोटे बच्चे नहीं हैं फिर आप ले सकते हैं, यानी टू थर्टी नाइन का था ये। और इस बार यहाँ पे इसे ट्रे तरह की भी प्लेट आई हुई हैं, ये जो वाइट वाली आपको नज़र आ रही है ना, ये जो नीचे पड़ी हैं, ये भी लोग आप प्लेट के तौर पे इसको यूज़ करते हैं। तो ये पूरा एक सेट होता है, ये फाइव हंड्रेड का मिलता है। और ये वाइट वाला सेट आ गया। और ये कप हमें अच्छे लग रहे थे, लेकिन हमारे पास थे कप काफ़ी हैं चाय वाले, तो फिर हमने नहीं लिए। अब अगर ज़रूरत होगी फिर ले लेंगे। और ये टिश्यू रखने वाले थे इकिया पे। और उसके बाद अब हम लोग करेंगे पे, क्योंकि हमने थोड़ी सी चीज़ें लेनी थी, ज़्यादा नहीं थी। अब पे करते हैं और फिर घर चलते हैं। मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। और रमज़ान में आज का व्लॉग में वानिया अनाया ने भी रोज़ा रखना है, तो वो भी आप लोग देखना। अनाया से तो पूरा नहीं रखा गया और उसने उसने हाफ़ रख लिया था, लेकिन वानिया ने माशाल्लाह पूरा रखा। तो ये वेट करने वाला मैंने लिया है, तो ये मैं आप लोगों को घर जाके इसका फुल दिखाती हूँ। तो ये चीज़ें हैं जो मैं ले रही हूँ। स्पैचुला मेरा ख़राब हो गया था और ये पाकिस्तान जाना है उसके लिए कुछ चीज़ें ली थी। तो ये वाले पतीले मेरे ख़राब हो गए थे। ये टू हंड्रेड का हमें मिला है, तो इसमें ये तीन हैं और इसके ये ढक्कन भी हैं और इस तरह ये सारा कुछ इसका एक पैक है। इसको आपने खुद घर जाके जोड़ना है, अंदर जो ढक्कन के वो जो होते हैं। और ये छुरी ली है, ये भी पाकिस्तान लेके जानी है, तो पाकिस्तान की भी तैयारी हो रही है साथ साथ। और ये बोतल ली थी। और उसके अलावा जो मैंने अपने जो ड्रॉअर में अपने जो स्पाइस जार जो मैंने चेंज किए थे वो भी मैं वहाँ से लेके आई थी। ये देखें, ये एक लिया था मैंने कि रमज़ान में यूज़ होगा। और ये स्पाइस जार भी मैंने इकिया से ही लिए थे। ये देखें, और ये मेरे ख्याल फोर्टी नाइन के फोर होते हैं, ये इस तरह हैं। तो ये काफ़ी अच्छे हैं, आप इनको साइड से साइड से भी रख सकते हैं और सीधे भी रख सकते हैं, यानी दोनों स्टाइल से आप रख सकते हैं इसको। तो ये काफ़ी अच्छे होते हैं। और अब मैं आप लोगों को खोल के दिखाती हूँ जो मेरे मैंने चीज़ें ली हैं। तो ये अब हम लोग आ गए घर और ये देखें, ये वाला मैंने लिया है।
तो इसका का, काफ़ी अच्छा जो है फ़ंक्शन है इसका मैं सेल डालूँगी फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ इस तरह ये इसमें ग्राम भी हैं और एल भी जो होता है वो भी है और ये देखें सारा इन्होंने ikea का साथ वो दिया भी होता है इसको यूज़ करने का। तो इसको पहले हम प्याली जो है इसको ऑन करके इसके ऊपर रखेंगे फिर हमने इसका वो साइड वाला बटन दबाना है और इसको प्रेस कर देंगे। जब ज़ीरो हो जाएगा तो फिर हम इसके अंदर रख के तो मेज़र कर सकते हैं थिंग्स जो आपने जैसे फ्रूट करना है, जैसे कई लोग डाइट कॉन्शियस होते हैं, कैलोरी कंट्रोल करते हैं, कितने ग्राम की उन्होंने रोटी खानी है तो वो कर सकते हैं। जैसे ये मैं ग्रेप्स कर रही थी तो ये अब हम इसको कर लेंगे। तो काफ़ी अच्छा ये मुझे लगा है, स्टार्ट में मुझे इसकी समझ नहीं आ रही थी, लेकिन अब मैं इसको यूज़ कर रही हूँ तो काफ़ी इजी है इसको यूज़ करना। बाकी चीज़ें जो हैं वो मैं धो के रख लूँगी। और ये देखें, ये मेरे हस्बैंड ने इसके वो भी लगा दिए थे लॉक वगैरह, इसके जो ढक्कन है उनके ये जो हैंडल हैं वो भी लगा लिए थे। और ये तीन तरह के इसमें से निकले हैं, ये छोटा चाय के लिए, दूसरा बॉयल करने के लिए, इस तरह का तो मेरे पास पहले भी है लेकिन उसका हैंडल टूटा हुआ है, तो ये अब मैं न्यू ले आई हूँ। तो ये था मेरा आज का ikea का टूर की चीज़ें जो मैंने ली। और यहाँ पे जो बच्चे हैं वो sehri कर रहे हैं। और नाया आप देखें इसका तो इस तरह हुआ था कि मम्मा मुझसे खाया भी नहीं जा रहा, मैंने इनको ब्रेड रोटी और एग बना दिए थे, ये शौक़ से खा लेती हैं। तो ये देखें, और यहाँ पे अब हम लोग sehri करने लगे हैं। और अनाया जो है वो आधे दिन में ज़रा हो गई थी सैड सी, तो इसलिए फिर मैंने कहा चलो आप खोल लो। यहाँ पे मैंने अपने लिए बनाया माइक्रोवेव फ्रेंच टोस्ट, और ये इतना मज़े का बनता है, फ़ौरन जल्दी से बन जाता है। जैसे आप फ्रेंच टोस्ट बनाते हैं, बस ब्रेड को जो है अपने अंदर अंदर ही उसके डाल देना और एक डेढ़ मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लेना। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे है, तो आप लोग माइक्रोवेव वाला फ्रेंच टोस्ट सर्च करें तो आप लोगों को मिल जाएगी। इसके ऊपर आप हनी डाल लें। वैसे आप अंदर भी इसमें ब्राउन शुगर या जो मैंने आपको लास्ट व्लॉग में एक डाइट शुगर दिखाई थी वो भी डाल सकते हैं। और ये फ्रेंच टोस्ट भी मेरा रेडी और अब हमारे पास टाइम बहुत थोड़ा <laughs> रह गया था, इसलिए मैं जल्दी जल्दी कर रही थी। अब sehri करते हैं और बाद में बाकी दिन स्टार्ट करते हैं। बच्चों ने फिर नमाज़ पढ़ी थी और फिर वो लोग सो गए थे। और इसके बाद फिर अब मॉर्निंग का टाइम हो गया और यहाँ पे मैं करने लगी हूँ क्लीनिंग। और ये देखें, ये नाया ने यहाँ पे बनाया हुआ है कासल। मैंने इसको कासल का नेम दिया है क्योंकि <laughs> मैंने कहीं पढ़ा था जब बच्चे इस तरह कोई अपना इस तरह इसको स्वीडिश में कोया कहते हैं, या जैसे हम नहीं कहते थे छोटे होते कि हमने घर बनाया है, घर घर खेल रहे हैं, तो इसको बच्चों के लिए वो कासल होता है। हमें लगता है जैसे इन्होंने मैस किया है, लेकिन उनके लिए ये कासल है। तो फिर मैंने इसके कासल को नहीं छेड़ा <laughs> तो मैंने कहा खुद ही फिर स्कूल से आके देख लेगी क्या इसने करना है। और उसके बाद फिर हमारे यहाँ पे स्नो ही नहीं ख़त्म हो रही है। आज थोड़ी सी धूप निकली है और कभी स्नो हो जाती है, धूप हो जाती है। और ये काफ़ी अरसे के बाद इस तरह sweden में हो रहा है कि जो स्प्रिंग है और इनका जो ईस्टर है वो इस तरह ठंडा जा रहा है।
क्योंकि इनका भी जो ईस्टर है वो जैसे हमारा रमज़ान है वो दस दिन पीछे आता है तो इनका भी इस तरह है तो ज़ाहिर है वेदर में भी फ़र्क हो जाएगा। और ये देखें यहाँ पे अब मैं करने लगी हूँ क्लीनिंग, क्योंकि क्लीनिंग भी मैं जैसे दो दिन में करती हूँ, पहले एक दिन मैं वैक्यूम फेर लेती हूँ, फिर उससे अगले दिन मैं मोप फेर लेती हूँ, इस तरह आहिस्ता आहिस्ता। तो यहाँ पे इतनी मिट्टी ज़्यादा भी नहीं आती है तो इस तरह इजी हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे हर काम तो आपने खुद करना होता है, कोई हेल्प कुछ नहीं होता, घर, किचन का, घर का, लॉन्ड्री, तो इसलिए काफ़ी बर्डन हो जाता है। तो इसलिए फिर मैं एक दिन वो कर लेती हूँ, वैक्यूम फेर लेती हूँ, <laughs> या बच्चे रात को सो जाएँ तब मैं मोप फेर लेती हूँ, और या फिर मैं नेक्स्ट मॉर्निंग या इस तरह कर लेती हूँ। तो यहाँ पे अब नेक्स्ट मॉर्निंग थी तो उसमें मैं मोप भी फेर रही हूँ। तो यहाँ पे अब जो मेरी क्लीनिंग हो गई है डन, और अब मैं आप लोगों को क्लीन क्लीन घर दिखाती हूँ। ये मेरी लालटेन्स हैं जो मैंने म्यू से ली थी, ये भी आप लोगों के साथ शेयर की थी, बहुत ही प्यारी लगती हैं यहाँ पे रखी हुई। और यहाँ पे अब सारा घर हो गया है क्लीन। अब मुझे सोफ़ा सेट करना है, और सोफ़े पे मैंने बेडशीट इसलिए बिछाई होती हैं क्योंकि बच्चे कुछ ना कुछ गिरा देते हैं। मैंने एक दो दफ़ा उठा के भी देखी हैं, लेकिन फिर बाद में बहुत साफ़ करना पड़ जाता है, इसलिए ये इजी है कि आप बेडशीट बिछा लें। ये हमारा टीवी है जो टूटा हुआ है और जिसके लिए अब हम सर्च कर रहे हैं new tv, वो भी आप लोगों के साथ जल्दी शेयर करूँगी। तो ये मैंने देख लें सारी क्लीन अप कर लिया है, और अब मैं आप लोगों को अपने रूम की सेटिंग दिखाती हूँ। सच वो भी मैंने चेंज की। तो बेड जो है वो मैंने थोड़ा सा मूव किया एक साइड को भी दिखाती हूँ। ये हीटर जो सर्दियों में हमारे घरों को गर्म रखता है वो भी मैंने कहा साफ़ कर लूँ यहाँ से, क्योंकि नाया ने दो सोफ़े हमारे जो छोटे हैं वो मिला के अपना कासल बनाया हुआ है, तो यहाँ से जगह खाली थी। तो ये दो पिंक स्टफ़ है, ये काफ़ी अच्छा है क्लीनिंग के लिए। इसे यानी आप स्प्रे करें <clears throat> तो जल्दी से आपका जो गंदा हो यहाँ पे जहाँ कुछ जमा हुआ हो थोड़ी देर स्प्रे करके छोड़ दें तो काफ़ी अच्छा क्लीन हो जाता है। तो ये यहाँ पे मैं हीटर भी क्लीन कर रही थी, क्योंकि सोफ़ा आगे होता है तो इतना पता ही नहीं चलता कि पीछे कैसे है। और और अब यहाँ से नीचे से भी मैं सारा साफ़ कर लूँगी। तो आहिस्ता आहिस्ता यहाँ पे मिट्टी जमा होती रहती है, तो फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता ये जो कॉर्नर्स होते हैं वो भी साफ़ करती रहती हूँ। तो यहाँ पे अब मैंने ये काम भी कर लिया है, और अब मेरा रह गया था बस किचन में थोड़ा सा करना। और रमज़ान में क्योंकि जो इफ्तारी के बाद अक्सर मैं बर्तन धो लेती हूँ और sehri के बाद भी, तो इसलिए समटाइम्स होता है जब मेरा दिल ना करे तो फिर मैं सुबह उठ के धो लेती हूँ। तो ये देखें अब मैंने बेड इस साइड पे कर लिया है, पहले इस साइड पे था ना, तो अब इधर सामने को कर लिया है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। बच्चे भी कह रहे थे अच्छा लग रहा है, एक दो दिन तो सही नहीं लगा, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता सही लगने लग गया। फिर वैसे ही मैंने कहा थोड़ा चेंज कर लेती हूँ, क्योंकि ये वाली जो हमारी विंडो है ये हम इतना खोलते ही नहीं हैं इसका, यानी जो ब्लाइंड है वो ऊपर नहीं इतना करते हैं, क्योंकि यहाँ पे अब जो है समर आ जाने हैं, तो ऐसे ढाई तीन बजे सुबह हो जाती है, तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आपके पास ब्लाइंड हो, पर्दे जो हैं अच्छे हों, क्योंकि इतनी जल्दी रोशनी कमरे में आ जाती है तो फिर नींद भी नहीं आती। तो ये हमने ikea से पर्दे जो हैं हमने जिस्क से लिए थे और ब्लाइंड ikea से लिया था। तो ये यहाँ पे लोग लगा के रखते हैं ताकि समर्स में इजी रहे, क्योंकि समर्स में यहाँ दिन इतने लंबे होते हैं, जैसे ढाई बजे सूरज निकल जाता है और उस रात को बारह बजे तक लाइट रहती है, तो इसलिए ये काफ़ी अच्छा होता है ऐसे बच्चों को सुलाना और इस तरह।
ईज़ी रहता है। और उसके बाद फिर मैंने ये ज़लांडो से मंगवाया था एक बैग अपने लिए, क्योंकि मैंने अपना क्रॉस बॉडी जो बैग होता है ना वो लेना था, मेरा काफ़ी ख़राब हो गया है। तो ये मैंने आल्डो का एक मंगवाया था, लेकिन ये बैग तो प्यारा है लेकिन इसका मटेरियल नहीं अच्छा, जैसे नहीं ये पैराशूट सा मटेरियल था, ज़रा सा कहीं फंसेगा और ये फट जाएगा, ये देखें। तो इसलिए फिर ये मैंने वापस कर दिया। और ज़लांडो की बहुत अच्छी बात है कि आप थर्टी डेज़ के हंड्रेड डेज़ तक इनका होता है कि आप चीज़ वापस कर सकते हैं। तो हम तो यहाँ से जैसे कुछ मंगवाना हो तो वो मंगवा के चेक कर लेते हैं, सही है नहीं नहीं है तो वापस भेज देते हैं। उनके इनका जो शिपिंग चार्जेस हैं वो आने के भी फ्री हैं और वापस भेजने के भी फ्री हैं। तो ये काफ़ी अच्छी ऐप है ज़लांडो, हर किस्म का ब्रांड आपको यहाँ से मिल जाएगा। क्योंकि ये मैंने बैग आल्डो का लिया था, तो आल्डो जैसे यहाँ पे नहीं है ब्रांड, लेकिन ये ज़लांडो वाले इसको डील करते हैं। तो काफ़ी अच्छा ये ज़लांडो ऐप है, आप भी यहाँ पे ज़रूर इसको यूज़ करके देखना। और ऑथेंटिक है, इसमें ये कोई नहीं है कि फ़्रॉड है इस तरह है। और उसके बाद अब मैं करूँगी लॉन्ड्री उठाऊँगी, मैंने कपड़े धोए थे और ये लॉन्ड्री उठाना भी बड़ा काम होता है। तो इस बार मैंने लॉन्ड्री की थी तो मैंने कहा मैंने उसी दिन उठा लेनी है, नहीं तो पड़ी रहती है पूरा हफ्ता, <laughs> दिल ही नहीं करता है लॉन्ड्री के वापस रखने को। तो आप लोगों में से कौन कौन है जिसका दिल ही नहीं करता कि लॉन्ड्री उसी दिन वापस रख लें। तो यहाँ पे ये वाला जो हमारे ड्रॉअर हैं ये राफ़े के हैं, जो जब राफ़े पैदा हुआ था तब हमने ये लिए थे, लिया था, ये वाला इकिया का ही है। तो ये इसमें राफ़े के कपड़े होते हैं, वानिया नायक अपने रूम में है, तो ये मैं राफ़े के रख रही हूँ। अब लॉन्ड्री उठाते हैं और उसके बाद हम इफ्तारी की तैयारी करते हैं।
ये ऑर्गेनाइज़र ये मैं इकिया से लाई थी, तो ऐसे इकट्ठे रख के बहुत मिक्स हो जाते हैं। तो इस तरह यहाँ पे इसके ये हैं बॉक्सर हैं, फिर इसके ये नीचे पहनने वाली शर्ट्स हैं, ये इसकी सॉक्स वगैरह हैं, और ये दूसरी शर्ट्स हैं जो टी शर्ट टाइप होती हैं, वो ये मैंने यहाँ रखी हैं। इसके इस तरह ये बॉक्सेस मिल जाते हैं इकिया से, सिक्सटी नाइन के के सेवेंटी के इतने के ही होते हैं। तो ये मैंने इस तरह किए हैं, और नीचे वाले में इस तरह इसके ट्राउज़र और जो दूसरी शर्ट्स हैं वो रखी हुई हैं। तो ये भी एक गुड आइडिया है। यहाँ पे मैंने लॉन्ड्री भी अपनी उठा ली, और ये कुछ बॉक्सेस पड़े हैं जो ज़लांडो वाला मुझे वापस भेजना है, और एक दो शॉपर हैं वो भी ट्राई करने हैं क्योंकि पाकिस्तान की तैयारी हो रही है, तो साथ साथ वो भी चल रही है और साथ साथ रमज़ान भी चल रहा है। रोज़ा रखा था वो तो ओपन हो गया। <laughs> और ये वानिया का रोज़ा है, तो हमने फ्रूट चाट बनाई, क्रीम चाट बनाई है। वानिया का अभी तक रोज़ा है। गुड जॉब वानिया।
Vanya got something from Foster.
हम्म, वानिया ने चॉप चॉप खाना है और साथ वानिया ने रोल खाने हैं और स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक हम बनाएंगे। तो ये सिंपल सी इफ्तारी है, सब चीज़ें।
I get.
और ये मैंने कल बनाई थी ब्राउनी, और ये वानिया कैरी खानी और साथ पकौड़े हैं। तो सिंपल सी इफ्तार हम बनाएंगे आज।
And this is my cup from
हम्म, ये हम आज लेके आए हैं रूश्ता से।
And then this is Anaya's and Rafa has a Rafa has a block.
हम्म, फोर कलर्स हैं इसके।
And this
वो है भी ये जैसे ना प्लास्टिक, बहुत ही प्यारा सा। मानी इधर रखो।
ये देखें ना, शीशा नहीं है, यानी बच्चे नीचे भी गिराएंगे तो टूटेगा नहीं। और एक इसमें ब्लू कलर है,
कैसे नहीं? कैसे नहीं टूटेगा?
क्योंकि ये वो है ना। और इधर नाया राफे खा रहे हैं और मैं इफ्तारी की तैयारी कर रही हूँ।
और मैं बैठी हूँ।
अब पकौड़े और रोल बनाते हैं। इधर मैंने राफे को खाना खिलाया है क्योंकि अब टाइम बहुत हो जाता है।
तो यहाँ पे अब जो इफ्तारी की तैयारी मैंने करनी स्टार्ट कर दी है। बच्चे यहाँ पे कोई देख रहे थे मूवी वगैरह और नमाज़ भी वानिया को मैंने पढ़ाई थी। तो आहिस्ता आहिस्ता मैं इसको प्रैक्टिस कराती हूँ कि आप फ़र्ज़ पढ़ लो, आहिस्ता आहिस्ता फिर आप जो है वो बाकी भी स्टार्ट करना इंशाअल्लाह। और ये रमज़ान हमारी डेकोरेशन जो हमने लगाई थी ये हम काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं, सारा रमज़ान इतना मज़ा आता है। और ये देखें ये नाया का वानिया का आ गया है चॉप चॉप से फूड, और उसको स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक मैंने बना दिया और क्रीम चाट आज बना ली थी और पकौड़े बना लिए थे, रोल और पैटीज़। और रोल जो मैंने खाने होते हैं और पकौड़े वो मैं बना लेती हूँ अपने उसमें क्या उसको कहते हैं एयर फ्रायर में, और बाकी चीज़ें जो फ्राई वाली होती हैं वो फ्राई कर लेती हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड को एयर फ्रायर के फ्राई वाले पकौड़े <laughs> अच्छे नहीं लगते। और ये वानिया को चॉप चॉप का मंगवा दिया था, इनका ये जो मील होता है काफ़ी मज़े का होता है, तो ये कह रही थी मैंने वो खाना है, तो फिर घर में मैंने ये चीज़ें बना ली थी। ये क्रीम चाट भी शौक़ से खा लेती है और ये जो पकौड़े हैं ये भी वानिया खाती है और पैटीज़ सारे बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं। पैटीज़ की जो मिक्सचर है ना अंदर वाला, ये मैंने रेसिपी भी रिकॉर्ड किया है, आप लोगों के साथ शेयर करूँगी जल्दी। तो यहाँ पे इफ्तारी करके और नमाज़ पढ़ के उसके बाद फिर मैं आ गई थी कि टेबल को क्लीन करने। बर्तन मैंने उठा लिए थे, बस टेबल क्लीन करना रह गया था। यहाँ पे अब मैं चेयर्स वगैरह साफ़ करूँगी, ये चेयर्स भी लेदर की हैं, ये बहुत जल्दी इस पर अगर हाथ वगैरह लगे तो गंदी हो जाती हैं। और उसके बाद फिर हमारा आज का दिन जो है वो ख़त्म हुआ। आई होप आपको हमारा व्लॉग अच्छा लगा होगा, तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दें। यहाँ वानिया को दोबारा भूख लग गया, वो खाने लगी है। और ये था हमारा आज का व्लॉग। मुझे दे इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखें और रमज़ान को एंजॉय करें। बस थोड़े से दिन रह गया रमज़ान भी, अब तो मज़ा आने स्टार्ट हो गया है माशाल्लाह से, इतना मज़ा आता है रोज़े रख के और हमें तो बहुत मज़ा आ रहा है। और ये मेरा किचन जो है शाइनी शाइनी हो गया है। तो मैं आपसे मिलूँगी नेक्स्ट व्लॉग में। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।